Shreya के बाद Neetu के साथ जिस तरीके से इस घटना को अंजाम दिया गया, बेटियाँ अपने आप को सुरक्षित कैसे महसूस करें?
नबीनगर का जिक्र किया तो सरकार के पदाधिकारियों ने उसका सही सही उद्भेदन कर दिया। मुझे उम्मीद है कि इसका भी उद्भेदन सही तरीके से गलत लोग बचे नहीं और सही लोग फंसे नहीं, तो उस अवधारणा पर सरकार काम कर
देखिए, नबीनगर के Shreya के बाद डेहरी के मिट्ठूपुर के Neetu की मौत की अबूझ पहेली बनी हुई है और हम अभी Neetu के गांव में मौजूद हैं और यहां पर देख सकते हैं किस तरीके से Neetu के मौत के बाद लगातार परिजन इंसाफ की मांग कर रहे हैं और यहां पर डेहरी के पूर्व विधायक इंजीनियर सत्यनारायण सिंह यादव भी आए हुए हैं। क्या कहिएगा, परिजनों से आपने मुलाकात की, क्या कुछ बातें हुई?
देखिए, बात हुआ, हमने पूछा कि भाई किसी पर शक है, तो उन्होंने बताया कि कोई शक नहीं है, अभी पुलिस का काम है उसका उद्भेदन करा। अब आपने अभी नबीनगर का जिक्र किया तो सरकार के पदाधिकारियों ने उसका सही सही उद्भेदन कर दिया। मुझे उम्मीद है कि इसका भी उद्भेदन सही तरीके से होगा।
अच्छा, गरीब की बेटी के साथ ही ऐसी घटना ज़्यादा क्यों देखा जाता है?
अब घटना किसी के साथ हो सकता है, गरीब हो अमीर हो, घटना दुर्घटना गरीब और अमीर देख करके नहीं घटता है, किसी के साथ घट सकता है। हो सकता है यहाँ गरीब हो अमीर के साथ भी घट रहा है। गरीबी अमीरी इसका पैमाना नहीं है।
अच्छा, लगातार कहा जा रहा है कि इस मामले में जिला प्रशासन अभी तक सुस्त है, कोई बड़ी कार्रवाई नहीं की है। जिला प्रशासन से क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, कहीं उद्भेदन में जैसे मान लिया आप जिक्र किया नबीनगर का, तो टाइम लगा, लेकिन सही उद्भेदन हो गया। तो मान लिया कोई सुराग रहता है, कोई बताया जाता है, तब जल्दी होता है। अब तो मान लिया इसको साइंटिफिक तरीके से जांच करना है। गलत लोग, कानून का अवधारणा है कि गलत लोग बचे नहीं और सही लोग फंसे नहीं, तो उस अवधारणा पर सरकार काम कर रही है।
अच्छा, ऐसी घटना के बाद कहीं ना कहीं परिजन काफ़ी दुख में हैं, तो इंसाफ मांगने के लिए परिजन कहाँ जाएं?
कहाँ जाए, इंसाफ तो सरकार से मिलेगा, अब मिल रहा है। आपने देखा, आपके अगले बगल में हुआ, सही उद्भेदन हुआ, तो आदमी संतुष्ट है और मुझे पूर्ण यकीन और विश्वास है कि इस, इसका उद्भेदन होकर के रहेगा।
अच्छा, Shreya के बाद Neetu के साथ जिस तरीके से इस घटना को अंजाम दिया गया, बेटियां अपने आप को सुरक्षित कैसे महसूस करें?
बेटियां के लिए सरकार तत्पर है, सरकार तत्पर है। तो आपने नहीं देखा बेटियों के लिए नया कानून, सरकार ऐसा कड़ा कानून बनाई है कि कोई सोचेगा भी नहीं गलत करने के लिए। तो सरकार का काम है कानून बनाना, उसको अमल पलाना। घटनाएं घटती है लेकिन उसका उद्भेदन करना, उसको सजा दिलवाना, यही ना काम है सरकार का, तो हो रहा है।
अच्छा, अंतिम सवाल मेरा आपसे है, आप परिजन के घर पे आए हैं, अभी गांव में मौजूद हैं, काफ़ी संख्या में यहाँ पर ग्रामीण मौजूद हैं, परिजनों को खासकर Neetu के पिता को क्या आश्वासन दे रहे हैं सत्यनारायण सिंह यादव?
देखिए, आश्वासन हम लोग यही दिया कि इसका हम लोग सरकार से यथाशीघ्र सही उद्भेदन कराएंगे और आपके साथ न्याय होगा। आप पूर्ण यकीन और विश्वास रखें, यही विश्वास दिला।
तो अभी हम Neetu के गांव में मौजूद थे और लगातार Media Darshan की टीम निडर तरीके से इस खबर को दिखाने का प्रयास कर रही है। और अभी डेहरी के पूर्व विधायक इंजीनियर सत्यनारायण सिंह यादव को आपने सुना, इनका कहना है कि Neetu को इंसाफ मिलकर रहेगा और इंसाफ की लड़ाई में हम उसके साथ, उसके परिजनों के साथ खड़े हैं। फिलहाल आप बने रहें Media Darshan के साथ।